जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, इससे हमारे डाले गए वीडियोस की नोटिफिकेशन पहुंचेगी आप तक सबसे पहले। दोस्तों, पौष शुक्ल एकादशी को पुत्रदा एकादशी भी कहा जाता है और इस वर्ष ये एकादशी 17 जनवरी यानी कि गुरुवार को पड़ रही है। दोस्तों, पुत्रदा एकादशी का बहुत महत्व माना जाता है। निसंतान लोगों को इस व्रत को रखने से योग्य पुत्र की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पुत्रदा एकादशी व्रत कथा और उसके महत्व के बारे में। तो चलिए कथा शुरू करते हैं। भद्रावती नगर में राजा सुकेतुमान व उसकी पत्नी शैव्या निवास करते थे। इस दंपति के कोई संतान नहीं थी। दोनों को दिन रात ये चिंता सताती थी कि उनकी मृत्यु के बाद उन्हें अग्नि कौन देगा। इसी चिंता में दोनों दिन रात दुखी रहते थे। एक दिन राजा दुखी मन से वन में गए। राजा को वन में प्यास लगी। कुछ दूर भटकने पर उन्हें एक सरोवर दिखा। सरोवर के पास पहुंचने पर राजा ने देखा कि वहां कुछ दूरी पर ऋषियों के आश्रम बने हुए हैं। वहां बहुत से मुनि वेद पाठ कर रहे थे। राजा ने सरोवर से पानी पिया। प्यास बुझाकर राजा ने सभी मुनियों को प्रणाम किया। ऋषियों ने राजा को आशीर्वाद दिया और बोले कि हम आपसे प्रसन्न हैं। राजा ने ऋषियों से उनके एकत्रित होने का कारण पूछा। तब उनमें से एक मुनि ने कहा कि वह विश्वदेव हैं और सरोवर के निकट स्नान के लिए आए हैं। राजा को ऋषियों ने बताया कि आज पुत्रदा एकादशी है। जो मनुष्य इस दिन व्रत करता है उसे संतान की प्राप्ति होती है। राजा ने मुनियों के कहे अनुसार पुत्रदा एकादशी का व्रत आरंभ किया और अगले दिन द्वादशी को पारण यानी कि व्रत खोल दिया। व्रत के प्रभाव स्वरूप कुछ समय के पश्चात रानी गर्भवती हुई और उचित समय आने पर रानी ने एक तेजस्वी पुत्र को जन्म दिया, जिसने अपने गुणों से पिता को संतुष्ट किया और न्यायपूर्वक शासन किया। तो दोस्तों, ये थी पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा। आइए अब इसके महत्व को जान लेते हैं। दोस्तों, इसके नाम के जैसा ही इसका फल है। जिन व्यक्तियों को संतान होने में बाधाएं आती हैं या जो व्यक्ति पुत्र प्राप्ति की कामना करते हैं, उनके लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत बहुत ही शुभदायी होता है। इसलिए संतान प्राप्ति के लिए इस व्रत का विशेष महत्व होता है। इस व्रत को करने से मन वांछित फलों की प्राप्ति होती है। इस व्रत के प्रभाव से संतान की रक्षा भी होती है। इस व्रत की खास बात यह है कि ये स्त्री और पुरुष दोनों को समान रूप से फल देता है। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय।